नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Polytechnic StudyCenter में स्वागत है। दोस्तों आज हम इस वीडियो में rectangular coordinates, straight lines and family of lines chapter complete करने जा रहे हैं। दोस्तों आज हम इस चैप्टर के फुल फॉर्मूले और थ्योरी समझेंगे कि कौन सा फॉर्मूला क्या कहना चाहता है, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा बच्चों को इसमें डिफ़िकल्टीज आती हैं तो बताएंगे। और दोस्तों साथ ही साथ बताएंगे इसमें से एक पार्ट क्वेश्चंस में पूछा ही नहीं जाता, इसमें एक पॉइंट पार्ट है जो कि काफ़ी डिफ़िकल्ट है, दोस्तों हमारे समझ नहीं पाते और वह पूछा भी नहीं जाता एग्ज़ाम में, तो वह भी बताएंगे वह कौन सा पार्ट है जो आपको नहीं पढ़ना है और बताएंगे क्या है इम्पोर्टेंट और क्या है नहीं इम्पोर्टेंट। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rectangular coordinates, straight lines, family of lines. तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हम अपना पहले बताते हैं rectangular coordinates. दोस्तों rectangular coordinates मतलब है, दोस्तों हम इस वीडियो इस चैप्टर में दो कोऑर्डिनेट्स के बारे में देखेंगे, एक तो वाई कोऑर्डिनेट और एक तो एक्स कोऑर्डिनेट। वैसे तो तीन कोऑर्डिनेट पाए जाते हैं, एक एक्स कोऑर्डिनेट, एक वाई कोऑर्डिनेट और एक जेड कोऑर्डिनेट। ये जेड कोऑर्डिनेट होता है दोस्तों, ये डिफरेंट कोऑर्डिनेट होता है, ये वाई कोऑर्डिनेट कहलाता है और ये हमारा एक्स कोऑर्डिनेट कहलाता है। तो दोस्तों rectangular coordinate कहने का मतलब है हम दो कोऑर्डिनेट से डील करेंगे, एक तो एक्स कोऑर्डिनेट और एक तो वाई कोऑर्डिनेट, और जेड कोऑर्डिनेट को हम छुएंगे भी नहीं या इसके बारे में बात भी नहीं करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rectangular coordinate. हम इसमें एक्स और वाई से ही दिखाएंगे सब कुछ, क्योंकि ये दिखाना आसान है टू डी प्लेन पे और थ्री डी प्लेन पे तीनों एक्सेस वाला काम होता है, तीन कोऑर्डिनेट का काम होता है। अगर मान लेते हैं दोस्तों यहाँ पे अगर एक कोई पॉइंट है, यहाँ पे कोई पॉइंट है इस लाइन पे, तो दोस्तों इसका जो कोऑर्डिनेट रहेगा वह रहेगा हमारा एक्स कॉमा ज़ीरो, वह कोऑर्डिनेट रहेगा हमारा एक्स कॉमा ज़ीरो। और कोई यहाँ पे पॉइंट है उसका रहेगा कोऑर्डिनेट हमारा ज़ीरो कॉमा वाई। वाई हमारा सेकंड पोजीशन पे लिखा जाता है और एक्स, एक्स हमारा फर्स्ट पोजीशन पे लिखा जाता है। ये वाला पॉइंट हमारा एक्स कॉमा ज़ीरो इसलिए क्योंकि ये एक्स लाइन पर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं वाई बराबर ज़ीरो है। और इसी प्रकार से यहाँ ये ज़ीरो कॉमा वाई वाले में एक्स ज़ीरो है दोस्तों, आप देख सकते हैं, और वाई हमारा एज इट इज़ है। तो ये रहा हमारा एक्स कॉमा ज़ीरो और ज़ीरो कॉमा वाई जब कोई भी पॉइंट हमारा लाइन पर रहे। अब आते हैं दोस्तों आगे, जानते हैं डिस्टेंस फॉर्मूला क्या होता है। तो distance formula between two points A x one y one और B x two y two is given by A is equal to mod of under root x two minus x one का होल स्क्वायर और bracket plus y two minus y one का होल स्क्वायर। मतलब अगर हमारे ये कोऑर्डिनेट है, मान लीजिए ये थोड़ा सेम नहीं बनेंगे दोस्तों, और यहाँ पे एक पॉइंट दिया गया है ये वाला पॉइंट, और ये दिया गया है एक दूसरा पॉइंट, ये एक्स वन वाई वन है हमारा और ये हमारा एक्स टू वाई टू है। दोस्तों इन दोनों के बीच की डिस्टेंस हमारी, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, मतलब एक स्ट्रेट लाइन में ये डिस्टेंस हमारी कहलाती है डिस्टेंस फॉर्मूला। इसे निकाला जाता है डिस्टेंस फॉर्मूले से इस डिस्टेंस को। तो अगर ए पॉइंट ये मान लें और बी पॉइंट ये मान लें तो ए बी बराबर होगा हमारा ए बी बराबर हमारा होगा अंडर रूट में x two minus x one का होल स्क्वायर और y two minus y one का होल स्क्वायर। ये मॉड में रहेगा दोस्तों, ये हमेशा पॉजिटिव रहेगा क्योंकि डिस्टेंस आपको पता है कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकती है। तो दोस्तों ये रहेगा हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला, आपको ये याद कर लेना है, फॉर्मूले क्वेश्चन पूछ लिए आते हैं। और दोस्तों जब हमारे बात आती है distance of x one y one from origin, मतलब एक ये कोऑर्डिनेट मान लीजिए, ये कोऑर्डिनेट यहाँ से डिस्टेंस मानिए, ये यहाँ पे एक्स वन वाई वन है, ये हमारा पॉइंट दिया गया है एक एक्स वन वाई वन, आपको डिस्टेंस निकाल ली है ओरिजिन से, ओरिजिन से डिस्टेंस निकाल ली, मतलब हमारे एक्स टू एक्स टू और वाई टू हमारे ज़ीरो कॉमा ज़ीरो हैं, क्योंकि ओरिजिन पे हमारे एक्स और वाई ज़ीरो ज़ीरो होते हैं। तो x two y two zero zero हो जाएंगे तो हम एक्स टू और वाई टू की जगह पे ज़ीरो रख देंगे, तो हमारा फॉर्मूला क्या बनेगा, एक्स वन का स्क्वायर प्लस वाई टू का स्क्वायर, एक्स वन का स्क्वायर प्लस वाई वन का स्क्वायर का अंडर रूट। ये रहेगा हमारा formula, distance formula from origin. तो दोस्तों ये था हमारा डिस्टेंस फॉर्मूला, आपको समझ में आया होगा। अब चलते हैं आगे सेक्शन फॉर्मूले पे। ये सेक्शन फॉर्मूला होता है the point P x y which divides the join of two given points A x one y one and B x two y two in ratio M one ratio M two. मतलब दोस्तों हमारी ये एक लाइन मान लीजिए, ये लाइन मान लीजिए एक, अभी हम इंटरनल पढ़ेंगे, इंटरनली मतलब ये हमारा एक्स वन वाई वन है, ये हमारा point x one y one है और ये पॉइंट हमारा एक्स टू वाई टू है, ये पॉइंट हमारा एक्स टू वाई टू है। यहाँ पर अगर एक कोई पॉइंट आता है और इस लाइन को काट देता है, मतलब ये पूरी लाइन मान लीजिए आप दस में दस, दस सेंटीमीटर या मिलीमीटर की है, ये हमारा सिक्स मिलीमीटर और ये हमारा फोर बन जाता है। जब हम इन दोनों का रेशियो निकालेंगे तो ये हमारा थ्री रेशियो टू निकल के आएगा, थ्री रेशियो टू निकल के आएगा। अगर दोस्तों हमें ये वाला पॉइंट जानना है जहाँ से हमने काटा है, मतलब इसे मान लीजिए एक्स वाई मान लीजिए, तो हमारा एक्स बराबर क्या होगा, एक्स बराबर होगा हमारा इस तीन का गुणा इस एक्स टू के साथ, मतलब थ्री एक्स टू प्लस ये टू का गुणा ये एक्स वन के साथ, तो two x one, two x one divide by three plus two, ये क्या हो जाएगा नीचे three plus two M one और M two, three plus two मतलब फाइव। तो ये निकल के आएगा हमारा एक्स, अगर हमें एक्स वन और वाई वन और मिल जाए। और इसी प्रकार से हमारा वाई निकल के आएगा कि three y two plus two y one divide by five. तो दोस्तों ये इसका अगर हम इस नंबर को सिक्स और फोर ना लिख के इसे नंबर लिखें, मतलब अगर हम ये लाइन है, ये एक्स वन वाई वन है, एक्स वन वाई वन है और ये हमारा एक्स टू वाई टू है, अगर इसे कोई पॉइंट काटता है एक्स वाई, एक्स वाई ये पॉइंट है, तो इसे काटता है, हम इसे मान लीजिए एम में काटा और इसे एम टू में काटा, मतलब पहले वाले को एम वन में और दूसरे वाले को एम टू में। तो हमारा जो एक्स का फॉर्मूला होगा, जो एक्स निकलेगा वह किस तरीके से निकलेगा, M x two M x two plus M x one divide by M one plus M two, M one plus M two, ये एम वन एम टू है दोस्तों। और इसी प्रकार से वाई बराबर निकलेगा हमारा, वाई बराबर निकलेगा M one Y two plus M two Y one divide by M one plus M two. ये रहता है जब हमारा बीच से कोई काटे लाइन। अगर दोस्तों आप मान लें कोई एक लाइन है, जो लाइन है वो बीच से काटे, मतलब एम वन और एम टू वन वन हो और एम टू एम वन और वन एम टू का रेशियो वन वन हो, मतलब फाइव फाइव या टेन टेन में काटे तो इनका रेशियो हमारा वन वन निकल के आएगा। तो आप देखेंगे एम वन और एम टू की जगह पे हम वन वन लिख दें तो हमारा ये कितना निकल के आएगा, एक्स बराबर आ जाएगा x one plus x two y two और वाई वाई बराबर निकल के आ जाएगा y one plus y two y two. दोस्तों ये हमारा मिड पॉइंट का निकल आएगा। तो इसी प्रकार से हमारा मिड पॉइंट और अन पॉइंट्स के लिए निकाला जाता है। ये रहा था हमारा इंटरनली, जब भी लाइन के बीच में से कोई काटे, अगर लाइन के बाहर से कोई काटे तो उसे कहते हैं हम एक्सटर्नली। मतलब अगर ये पॉइंट है, मान लीजिए ये एक्स वन और ये वाई वन है और ये है हमारा एक्स टू वाई टू, अगर कोई लाइन अगर यहाँ पे काट रही है, इसी की सीधाई में काट रही है एक्स वाई एक्स वाई, और मान लीजिए ये हमारा है पूरा एम वन और ये है हमारा एम टू, तो दोस्तों इसका फॉर्मूला वही रहता है सेम, बस बीच में माइनस लग जाता है। बीच में क्या लग जाता है, माइनस। आपका फॉर्मूला वही है, हम दोबारा नहीं लिखते, आपको बस फॉर्मूला वही लगाना है, M one x two plus की जगह पे बस माइनस लगाने लगा देना है और M two x one divide by M one minus M two. आपसे एक्सटर्नली कम ही पूछा जाएगा, इंटरनली का ज़्यादा आता है, तो आप फॉर्मूला याद कर सकते हैं। और इसी की जगह पे आपको मिड पॉइंट का बताया था कि मिड पॉइंट हमारा कैसे निकलता है, कि अगर आपको एम वन और एम टू की जगह पे वन रख दीजिए इंटरनली में, क्योंकि बीच में से लाइन काटती है तभी मिड पॉइंट होता है, तो एम वन और एम टू की जगह पे आप वन रख देंगे तो x one plus x two y two और y one plus y two y two formula निकल के आ जाएगा। दोस्तों ये था हमारा सेक्शन फॉर्मूला। अब आते हैं दोस्तों एरिया ऑफ ट्राइंगल। मतलब एरिया ऑफ ट्राइंगल कुछ इस प्रकार से होता है कि अगर आपका एक ये कोऑर्डिनेट है, यहाँ पे कोई एक्स वन वाई वन है, एक्स वन वाई वन है, यहाँ पर कोई एक्स टू वाई टू है, एक्स टू वाई टू, और यहाँ पे कोई एक्स थ्री वाई थ्री है, एक्स थ्री वाई थ्री है, तो इन तीनों को जोड़ दिया जाए पॉइंट दोस्तों हम ये एक ट्राइंगल बनता है, तीन पॉइंट से एक ट्राइंगल बनता है। दोस्तों हमें इस ट्राइंगल का एरिया निकालना है। दोस्तों हमें इस ट्राइंगल का एरिया निकालना है, तो एरिया का फॉर्मूला कुछ इस प्रकार से होता है कि आप इसे मैट्रिक्स में ऐसे लिख सकते हैं कि हाफ डेल्टा बराबर है हमारा, डेल्टा मीन्स होता है एरिया, एरिया बराबर है हाफ और पूरी एक डंडी खींची x one x two x three y one y two y three और वन वन वन।
और इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा ये फॉर्मूला बन जाएगा कि हाफ ब्रैकेट में x one bracket y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two. ये रहता है हमारा एरिया ऑफ ट्राइंगल। ये कई क्वेश्चन में पूछ लिया जाता है तो आप ज़रूर याद करें। सिंपल है, पहले एक्स वन से मल्टीप्लाई करो कि बस उसमें वाई वन का ना आए तो y two minus y three, x two में y three minus y one और एक्स थ्री में y one minus y two. ये रहता है फॉर्मूला एरिया ऑफ ट्राइंगल का। अब आते हैं दोस्तों सेंट्रॉयड ऑफ अ ट्राइंगल। आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि आपको x one y one, x two y three, x two y two और एक्स थ्री वाई थ्री दे दिया जाएगा। आपसे पूछा जाएगा कि इसका सेंट्रॉयड क्या होगा। तो आपसे सेंट्रॉयड का फॉर्मूला होता है, आपका सेंट्रॉयड का फॉर्मूला होता है x one plus x two plus x three divide by three और x y one plus y two plus y three by three. ये हमारे सेंट्रॉयड के कोऑर्डिनेट होते हैं। सेंट्रॉयड के कोऑर्डिनेट मान लीजिए एक्स और वाई। दोस्तों ये बराबर रहते हैं x one plus x two plus x three by three और x y one plus y two plus y three by three. ये रहता है किसी भी सेंट्रॉयड जिसके coordinates x one y, y one x two y two x three y three हों। और इसी प्रकार से इनसेंटर पूछ लिया जाता है कि इनसेंटर क्या होगा किसी भी ट्राइंगल का, किसी भी ट्राइंगल का इनसेंटर क्या होगा। तो दोस्तों किसी भी ट्राइंगल का इनसेंटर का फॉर्मूला होता है, किसी भी ट्राइंगल का इनसेंटर का फॉर्मूला होता है A x one B x two plus C x three divide by A plus B plus C और comma A A y one plus B y two plus C y three और A plus B plus C. ये रहता है इंटर इन सेंटर का फॉर्मूला। दोस्तों इन सेंटर का कम ही पूछा जाता है, ज़्यादातर सेंट्रॉइड का ही पूछा जाता है। अब चलते हैं दोस्तों आगे। दोस्तों इन, इन सेंटर में आपको A x one plus B y B x two plus C x three में ए बी सी की वैल्यूज़ दी जाएगी और x one by x two और एक्स थ्री आपके पॉइंट्स रहेंगे ट्राइंगल के साइड के। अब आते हैं दोस्तों एंगल बिटवीन टू लाइंस, मतलब अगर दो लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है, मतलब ये जा रही है हमारी एक लाइन और ये जा रही है हमारी दूसरी लाइन। दोस्तों ये दोनों लाइन एक दूसरे को इंसर्ट इंटरसेक्ट कर रही है, तो दोस्तों इन इन दोनों के बीच का एंगल थीटा कितना होगा। तो दोस्तों ये थीटा को जिस प्रकार से निकाला जाता है कि इस लाइन का हमारा स्लोप है एम वन, स्लोप होता है हमारा कि किस किस दिशा क्या तरीका बताता है हमारा स्लोप, और इस लाइन का है हमारा एम टू। तो दोस्तों हम इस स्लोप से हम निकाल सकते हैं किसी भी लाइन का, किसी भी लाइन का हम एंगल निकाल सकते हैं कि वे दोनों इंटरसेक्ट किस एंगल पे करेंगे। तो थीटा बराबर होता है हमारा टेन इनवर्स ब्रैकेट वो मॉड में M one minus M two और divide by one plus M one M two bracket और ये मॉड क्लोज। दोस्तों ये रहता है एंगल बिटवीन टू लाइंस। आपको बता दें कि ये स्लोप कैसे निकाला जाता है। स्लोप को हम एम से बताते हैं। अगर y बराबर एम एक्स प्लस सी में कोई लाइन हो, y बराबर एम एक्स प्लस सी में लाइन हो, तो m हमारा क्या होता है, स्लोप।
इसी प्रकार से हम किसी भी लाइन को इस फॉर्म में लाते हैं और y, y बराबर एम एक्स प्लस सी, जैसे कि हम मान, मान सकते हैं y बराबर हम लिख दें सिक्स बराबर seven x plus one by seven. अगर c बराबर वन होगा, c बराबर वन बाई सेवन और m बराबर सिक्स बाई सेवन निकल के आता है तो हमारा स्लोप क्या रहेगा, सिक्स बाई सेवन। दोस्तों इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं स्लोप, किसी भी लाइन का स्लोप। और आप उसके साथ बता दें किसी भी लाइन, अगर दो लाइन एक दूसरे को पैरेलल हैं, अगर दो लाइन अगर पैरेलल हैं इंटरसेक्ट करेंगी नहीं तो एम वन बराबर रहेगा हमारा एम टू के, मतलब दोनों के स्लोप बराबर रहेंगे। और दोनों अगर लाइन है एक दूसरे को 90 डिग्री पे काटती है, मतलब इस प्रकार से काटती हैं, इस प्रकार से काटती हैं, इन दोनों के बीच में 90 डिग्री बनता है, तो हमारा एम वन और एम टू स्लोप का बराबर होता है माइनस वन के बराबर। M one into M two बराबर माइनस वन के बराबर होता है। तो दोस्तों ये कंडीशन ज़रूर याद रखें, पूछ ली जाती हैं क्वेश्चंस में ज़रूर आ जाती हैं। अब चलते हैं आगे, various form of straight line, मतलब स्ट्रेट लाइन के कई तरीके। पहला होता है general linear equation in x y, मतलब एक लाइन को हम a x plus b y plus c से दिखा सकते हैं। तो दोस्तों आप पूछेंगे इसका स्लोप क्या होगा, तो हम स्लोप निकाल सकते हैं, बी वाई बराबर होगा हमारा माइनस का ए एक्स माइनस का सी और वाई बराबर होगा minus a upon b x और माइनस सी बाई बी। तो माइनस ए अपॉन बी हमारा इसका स्लोप रहेगा और सी हमारा रहेगा माइनस सी बाई बी। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं किसी का भी स्लोप। तो ये हमारी जनरल इक्वेशन रहती है किसी भी लाइन का। अब आते हैं दोस्तों equation of line passing through x one y one having slope m. दोस्तों आपको ये दे दिया गया है कि वह लाइन एक कोई लाइन है जो किसी पॉइंट से जा रही है एक्स वन वाई वन से और उसका स्लोप एम है, मतलब कोई लाइन है, मान लीजिए ये लाइन जा रही है इस प्रकार से, ये इस लाइन इस पॉइंट को कट करती है एक्स वन वाई वन को कहीं पर, और ये इसका स्लोप है हमारा एम स्लोप है। तो दोस्तों हम ये लाइन निकाल सकते हैं, ये लाइन निकाल सकते हैं इस फॉर्मूले से y minus y one equal to m bracket में x माइनस एक्स वन। ये फॉर्मूला होता है जिससे हम वो लाइन निकाल सकते हैं अगर हमें एक्स वन वाई वन और एम दिया गया है तो। ये पूछ लिया आता है, ये भी फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। अब इसके बाद आते हैं दोस्तों equation of line in its slope in m slope intercept y axis and c in given y. मतलब अगर कोई लाइन है, मान लीजिए ये लाइन इंटर, ये हमारे कोऑर्डिनेट हैं, अगर कोई लाइन जा रही है इस प्रकार से, ये सी ऊपर है सी के ए वाई के, तो दोस्तों इसका स्लोप फॉर्म कैसे निकल के आता है, इसका फॉर्म निकल के आता है एम एक्स प्लस सी, जो हमने आपको अभी बताया था। यहाँ से कोई डिस्टेंस नहीं दी जाती तो आप इसे इग्नोर करें। ये सी के सी वाई से ऊपर रहता है, सी और वाई का ये डिस्टेंस होता है ज़ीरो से सी, तो इसलिए इसका फॉर्मूला इस प्रकार से एम एक्स प्लस सी। और दोस्तों इसका एम निकाल सकते हैं आप, अगर ये कोई किसी दो पॉइंट्स को इंटरसेक्ट कर रही है, मतलब ये, ये कुछ इस प्रकार से काट रही है, आप काट रही है, मतलब मान लीजिए अगर कोई लाइन है, कोई लाइन है इस प्रकार से जा रही है, दो पॉइंट्स को काट रही है, मतलब यहाँ पे एक्स वन वाई वन और यहाँ पे एक्स टू वाई टू, तो दोस्तों आप इसका स्लोप निकाल सकते हैं इससे, अगर वह दो पॉइंट्स को काट रही है कि Y two minus Y one और divide by X two minus X one से हम स्लोप निकाल सकते हैं किसी भी लाइन का, अगर वह दो पॉइंट्स को काटते हुए जा रही है। अब आते हैं दोस्तों आगे, equation of line passing through two points given by, मतलब हम देखिए आपको जिस प्रकार से बताया कि इक्वेशन हम निकाल सकते हैं, अगर वह कोई, कोई लाइन दो पॉइंट से जा रही है हम उसका एम निकाल सकते हैं, एम बराबर निकल सकता है, आ सकता है Y two minus Y one divide by X two minus X one. और इसके साथ साथ हम ये भी फॉर्मूला लगा सकते हैं कि इक्वेशन ऑफ लाइन कि y माइनस वाई वन, ये y है, y और x, y और x लाइन के कोऑर्डिनेट्स मान लीजिए y x, तो ये हमारे वाई वन और वाई टू ये पॉइंट्स हैंगे कि जहाँ से इंटरसेक्ट, मतलब ये पॉइंट्स दिए गए हैं जहाँ से लाइन कट करते हुए जा रही है एक्स वन और x, x one Y one और एक्स टू वाई टू। इस प्रकार से आप फॉर्मूले से निकाल सकते हैं उस लाइन का इक्वेशन भी, या आप एम निकाल के भी निकाल सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों आगे, equation of line if their intercept on axis are A B is given by, मतलब अगर आपकी ये कोऑर्डिनेट्स है, ये लाइन जा रही है, यहाँ से ये ए डिस्टेंस पे है और यहाँ से ये बी डिस्टेंस पे है, यहाँ से ये बी डिस्टेंस पे है, तो दोस्तों इसका फॉर्मूला होगा X by A plus Y by B बराबर वन, मतलब वाई को बी इंटरसेप्ट और एक्स को A intercept equal to one. ये रहता है फॉर्मूला किसी भी इंटरसेप्ट फॉर्म का, आपसे कहा दिया जाएगा क्वेश्चंस में स्पेसिफिकली कहा जाता है। अब आते हैं दोस्तों आगे, equation of line if perpendicular distance of origin from line P, मतलब दोस्तों अगर ये कोऑर्डिनेट हैं, अगर ये लाइन जा रही है और मान लीजिए एक पी है, पी मतलब ये परपेंडिकुलर है, इसके 90 डिग्री बना रहा है, ये पी है, आपको पता है ये डिस्टेंस कितना है, ये आपको एंगल पता है अल्फ़ा, तो आप इससे इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल सकते हैं। इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल सकते हैं, मतलब इस प्रकार से x cos alpha plus y sine alpha बराबर पी। पी आपको पता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस, अल्फ़ा आपका एंगल पता है पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ, पॉजिटिव एक्स एक्सिस के साथ बना एंगल हमारा अल्फ़ा कहलाएगा। इससे आप इक्वेशन ऑफ लाइन निकाल सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों आगे, perpendicular of a distance of a point X one Y one from the line, मतलब दोस्तों अगर एक ये लाइन है एक्स ए एक्स A x plus b y plus c बराबर ज़ीरो एक ये लाइन है। ये perpendicular distance of point x one y one from the line, मतलब दोस्तों ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है हमें, मतलब ये एक पॉइंट है एक्स वन वाई वन से हमें इस लाइन के परपेंडिकुलर डिस्टेंस निकालना है। दोस्तों इसका फॉर्मूला होता है परपेंडिकुलर डिस्टेंस आप डी मान लीजिए, डी बराबर निकल के आता है a x one plus b y one plus c divide by under root का a square plus b square का मॉड। मॉड इसलिए क्योंकि ये हमेशा पॉजिटिव में होना चाहिए। दोस्तों ये फॉर्मूला रहता है किसी भी पॉइंट का किसी भी लाइन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस का। और अगर आप माने किसी लाइन का किसी ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस, मतलब कोई लाइन जा रही है, ये हमारा कोऑर्डिनेट्स हैं और ये कोऑर्डिनेट्स ये परपेंड ये हमारा ओरिजिन है, ओरिजिन से इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस किसी भी लाइन का, लाइन है हमारी a x plus b y plus c बराबर ज़ीरो। दोस्तों अभी हमने कोऑर्डिनेट्स माने थे किसी भी पॉइंट के एक्स वन वाई वन, तो ये ओरिजिन के केस में रहेंगे क्या रहेंगे, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो रहेंगे, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो रहेंगे। तो इससे हमारा डी डी या पी मान लीजिए, पी बराबर परपेंडिकुलर डिस्टेंस हमारा निकल के आएगा, पी बराबर ये हमारा दोस्तों हमने अभी फॉर्मूला बताया था a x one plus b y one, तो यहाँ पे एक्स वन और वाई वन ज़ीरो ज़ीरो है तो a x one plus b y one हमारे ज़ीरो ज़ीरो हो जाएंगे और ऊपर बचेगा सिर्फ c divide by under root a square plus b square का मॉड। तो दोस्तों इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं perpendicular distance of point from line. अब आते हैं दोस्तों आग, आगे, ये फॉर्मूले इंपॉर्टेंट है, condition of two lines to be coincident, parallel और परपेंडिकुलर और इंटरसेक्टिंग टू लाइंस, मतलब कोई एक दूसरे के ऊपर लाइन है या पैरेलल है या एक दूसरे पर 90 डिग्री पे काट रही है या इंटरसेक्ट मतलब कट करते हुए जा रही है। तो इनकी कंडीशन कुछ इस प्रकार से रहती है। आगे पढ़ेंगे कि अगर हमारे पास दो लाइन है, दो लाइन है a x one a one x plus b one y plus c one बराबर ज़ीरो और दूसरी लाइन है a two x plus b two y plus c two, तो हमें बताना है कि कोइंसिडेंट मतलब एक बराबर लाइन है कि मतलब एक ऊपर और दूसरे उसके ऊपर लाइन है, तो इसको कहा जाता है कोइंसिडेंट। तो इसकी कंडीशन होती है, अगर हमें देखते हुए साथ ही बनाना है बताना है तो हमारी इसकी कंडीशन रहेगी a one divide by a two equal to b one divide by b two बराबर c one divide by c two. ये कंडीशन रहती है कोइंसिडेंट की। सेकंड आती है पैरेलल की कंडीशन, मतलब वह एक दूसरे के समान जाएंगी, मतलब इस प्रकार से निकलेंगी दोनों लाइनें। तो इसकी कंडीशन होती है a one divide by a two equal to b one divide by b two is not equal to is not equal to c one divide by c two. ये रहती है कंडीशन पैरेलल लाइंस की। अब आते हैं तीसरी परपेंडिकुलर लाइंस की, मतलब पहली लाइन इस प्रकार से जा रही है और दूसरी लाइन इस प्रकार से जा रही है, उसे 90 डिग्री पे कट करते हुए जा रही है। तो ये कहलाती है हमारी परपेंडिकुलर की परपेंडिकुलर की कंडीशन। इसमें रहता है इसमें रहता है a one a two plus b one b two बराबर ज़ीरो होना चाहिए, a one a two plus b one b two बराबर ज़ीरो, या आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं ए वन ए टू बराबर माइनस का माइनस का बी वन बी टू या A one upon A one upon B one, A one upon B one बराबर minus A two upon B two. इस प्रकार से भी आप लिख सकते हैं। ये रहती है कंडीशन परपेंडिकुलर की, परपेंडिकुलरली की। अब आते हैं और चौथा है हमारा कि अगर दी जाए इंटरसेक्टिंग, मतलब वे कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेंगे, मतलब कभी ना कभी लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगी, 90 डिग्री पे नहीं पर इंटरसेक्ट करेंगी, तो उसकी कंडीशन होती है हमारी, उसकी कंडीशन होती है A one divide by A two is not equal to B one divide by B two. या आप इसे कह सकते हैं A one B two minus A two B one is not equal to zero, is not equal to zero. तो ये थी दोस्तों कंडीशन कोइंसिडेंट, पैरेलल और परपेंडिकुलर की कोई भी दो लाइंस की। तो आप इन्हें ज़रूर देखें, पूछे जाते हैं क्वेश्चन, फोर मार्क्स में आ जाते हैं सिंपल से क्वेश्चन। अब आते हैं दोस्तों last point, perpendicular distance between two parallel lines. अगर हमें दो पैरेलल लाइंस दी गई हैं, दो पैरेलल लाइंस है, मतलब एक ये लाइन है और दूसरी लाइन है, इन दोनों के बीच की परपेंडिकुलर डिस्टेंस, मतलब इन दोनों के बीच की डिस्टेंस हमारी क्या रहेगी, तो इसकी डिस्टेंस निकाली जा सकती है हमारी कि पहली लाइन है हमारी A X plus B Y plus C one बराबर zero, A X plus B one B Y plus C two बराबर ज़ीरो। आपको पता था कि अगर दो लाइन पैरेलल हो तो आपके A one divide by A two बराबर ए टू और B one divide by B two is not equal to C one by C two. तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे कंडीशन अप्लाई हो रही है, ए और ए सेम सेम है पर सी वन और सी टू डिफरेंट है, इसलिए ये एक पैरेलल लाइंस की कंडीशन है। और इन पैरेलल लाइंस की परपेंडिकुलर डिस्टेंस, दोनों लाइंस के परपेंडिकुलर डिस्टेंस, ये डिस्टेंस निकाली जा सकती है पी बराबर की इन दोनों के बीच की डिस्टेंस पी बराबर C one minus C two divide by under root का A square plus B square का मॉड। तो दोस्तों ये रहती है perpendicular distance between two parallel lines की कंडीशन। और इसके बाद आती है दोस्तों, अगर तीन लाइन है हमारे, तीन हमारे तीन लाइन है हमारे पास, A one X plus B one Y plus B one Y और सॉरी प्लस सी वन बराबर ज़ीरो, या A two X plus B two Y plus C two बराबर ज़ीरो, या A three X plus B three Y plus C three equal to zero, मतलब will be concurrent, will be concurrent, वह एक जगह पे काटेंगे एक दूसरे को। तो इसकी कंडीशन होती है हमारी, इसकी कंडीशन होती है ब्रैकेट में A one A two A three B one B two B three C one C two C three. ये दोस्तों आपकी नहीं पूछा जाता है, ये काफ़ी डिफिकल्ट होता है सॉल्व करने के लिए। दोस्तों आप इसे याद ना करें, इसे आपको देखिए खोल कर डिटरमिनेंट नहीं दिखा सकते हैं क्योंकि ये काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड बन जाता है, इसलिए आप इसे याद ना करें। पर आप समझ लें कि तीन लाइनों कॉन्करेंट होने की कंडीशन इस प्रकार से निकाली जा सकती है।
तो दोस्तों हमारे यहाँ पे ख़त्म होती है ये लाइंस के बारे में जाना हमने। अब जानते हैं दोस्तों homogeneous equation of second degree. दोस्तों हम बात कर रहे थे कि एक टॉपिक है जो बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, कभी पूछा नहीं जाता, फिर भी entrance exam की बुक में है। दोस्तों वह यही टॉपिक है homogeneous equation of second degree, कभी पूछा नहीं जाता, इस पर क्वेश्चन कभी नहीं आता है। तो दोस्तों आप इसे ना पढ़ें, इसे स्किप कर दें, क्योंकि ये बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है और डिफ़िकल्ट है पहले वाले से ज़्यादा, क्योंकि पहले आप देख सकते हैं काफ़ी सारे फॉर्मूले हो चुके हैं। अब आप होमोजीशन homogeneous equation of second degree ना पढ़ें, इसके आगे आप कुछ ना पढ़ें, क्योंकि ये बिल्कुल भी इम्पोर्टेंट नहीं है। ये सारे फॉर्मूले आपके याद करने लायक नहीं हैं, तो आप ज़रूर याद ना करें, इसे स्किप कर दें। अगर आप दोस्तों आप फिर भी आप इसे समझना चाहते हैं तो comment करके ज़रूर बताएं कि हमें ये टॉपिक समझना है, हम ज़रूर बताएंगे फिर भी, पर आपको बता दें वह टॉपिक इंपॉर्टेंट नहीं है, यहीं तक इंपॉर्टेंट था दोस्तों। अगर उम्मीद है आपको समझ में आया होगा कि किस प्रकार से लाइंस के बारे में बताया जाता है, सेंट्रोइड सेंटर जो फॉर्मूले बताए गए हैं उन्हें ज़रूर याद करें। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को subscribe करना ना भूलें। दोस्तों काफ़ी मेहनत से वीडियोज़ बनती हैं, आपके लिए बनाई जा रही हैं। तो धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।